प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मन की बात में मुरादाबाद के दिव्यांग कारोबारी सल्मान खान वे उनके सहयोग्यों की तारीफ करते हुए उनके द्वारा के जा रहे कारोबार का जिक्र किया तो सल्मान सहीत सभी सहयोग्यों की खुशी का ठीकाना नहीं रहा सभी ने प्रधानमंत्री का शुक्रिया वै आभार व्यक्त किया उत्तरपर्देश के जिला मुरादाबाद के ग्राम गोदिपूर हमिरपूर के विकलांग सल्मान खान ने विकलांगता को नकारती हुए गाउं में ही एक छोटा सा कारोबार इस्थापित किया सल्मान ने टारगेट नाम से चपले बनाने का कार खाना लगाया और सहयोग के लिए सल्मान ने उन सभी दिव्यांगों को चुना जिन्हें दिव्यांगता के चलते रोजी रोटी के लिए दुश्वारिया आ रही थी सल्मान खान की चपलों की इस फैक्टरी में मशीनों से चपल बनाने से लेकर पैकिंग तक इलाके की ही लगभग 20 से अधिक दिव्यांग काम कर रहे है और सुकून से रोजी रोटी कमा रहे है प्रधान मंतरी के मुख से आज सुनने को मिला आप लोगों को कैसा लगा बहुत अच्छा लगा सर प्रधान मंतरी को बहुत अन्य बात देना चाहता हूं सर और प्रधान मंतरी जी ने जो हमारे काम की सराना की है उसका मैं आवारी हूं सर और मैं ये प्रिधान मंत्री से रिकोष्ट करना चाहता हूं सर कि उत्तर परदेश में पैंसन जो है दिभ्यांगों की वो मात्र पांसो रुपे है और उत्तरा खांच सर बरावर में है हमारी वहां तीन हजार रुपे मैं प्रिधानमंदी से ही रिकोस्ट करना चाहता हूं कि वो इसे आपकी संग्यान में ले और सर हमारी पैंसर बढ़ा दी जाए